Hello friends, welcome to my channel. Friends, अगर आपको भी जलेबी खाने का मन है और आप बाहर से लाकर नहीं खा सकते क्योंकि मार्केट बंद है, तो घर पर ही बनाइए जूसी crispy jalebi, वो भी पंद्रह मिनट में। तो हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं जलेबी, वो भी पंद्रह मिनट में, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे हम सूजी से बनाएंगे। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें न करते हुए बनाना शुरू करते हैं। थो, रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया। बाउल में मैं डालूंगी एक कप सूजी। यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास नहीं हो तो आप मिक्सी में हल्का सा ग्राइंड कर लें। उसके बाद डालेंगे वन फोर्थ कप मैदा, और मैदा डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हम दही डालेंगे। दही मैंने आधा कप लिया और उसको अच्छे से फेंट लिया। तो आप डालने से पहले दही को अच्छे से फेंट लें और फेंटने के बाद ही इस्तेमाल करें। तो बस इसके अंदर मैं दही डाल दूंगी, और दही डालने के बाद फ्रेंड्स इसके अंदर हम डालेंगे two pinch yellow food colour. ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम आराम आराम से पानी डालेंगे। यहाँ टोटल मैंने थ्री फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल किया है, पर पानी आप एक बार में नहीं डालें, इस तरह आराम आराम से डालें जैसा कि मैं डाल रही हूँ। और डालने के बाद फ्रेंड्स इसके अंदर हम डालेंगे half teaspoon baking powder, और बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। ध्यान रहे इसमें लम्स बिल्कुल भी ना पड़े। तो अब हमारा ये बैटर रेडी है। तो इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक हम चाशनी बनाते हैं। उसके लिए मैंने गैस पे एक पैन चढ़ाया है, उसमें मैंने एक कप चीनी डाल दिया और थ्री फोर्थ कप मैंने पानी डाल दिया। और पानी डालने के बाद इस तरह हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं फ्रेंड्स दो इलायची डाल रही हूँ और दस से बारह हम डालेंगे केसर की पत्तियाँ। ये जो केसर है बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपकी मर्ज़ी नहीं है डालने की तो आप इसे स्किप कर सकते हो, इससे टेस्ट अच्छा आता है, इसीलिए मैंने ऐड किया है। तो बस हमें इसी तरह चाशनी बनाना है। एक बार जब उबाल आ जाए तो तीन से चार मिनट तक हमें अच्छे से खौलाना है। एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, उससे हल्का रखना है। तो अब हमारा ये चाशनी बनकर रेडी है, तो इसे मैं गैस से अलग कर लेती हूँ। अब मैं अपना बैटर देखती हूँ, ये देखिए हल्का सा थिक हो गया है, तो परफेक्ट। बस हमें इसी तरह का बैटर चाहिए। अब हम इस तरह का एक प्लास्टिक ले लेंगे। आपके पास दूध की पन्नी हो या जीपलॉक हो, कोई भी इस तरह का प्लास्टिक ले ले और इस तरह आप ग्लास पर लगा ले, और लगाने के बाद जो हमने बैटर बनाया वो इसके अंदर ऐड कर दें। और ऐड करने के बाद फ्रेंड्स आप देखोगे ये कोन जैसा बन गया, जैसा अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अब हम इसे नीचे से काटेंगे। काटने के लिए फ्रेंड्स आप अगर जलेबी मोटी पसंद करते हो तो थोड़ा मोटा काटे, पतला पसंद करते हो तो पतला काटे काटे। अब एक तरफ मैंने गैस पर तेल चढ़ा दिया और तेल को एक बार अच्छे से गर्म होने के बाद गैस को मीडियम कर देंगे। हमें जलेबियाँ मीडियम फ्लेम पे ही बनानी है। अगर आप हाई फ्लेम पे बनाओगे तो यह अंदर से कच्ची रह जाएगी और क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हो बस इसी तरह गोल गोल जलेबियाँ डालें। इसे बनाना बहुत ही ईजी है, देखकर आपको समझ में आ ही रहा होगा। तो जिस प्रोसेस से मैं बना रही हूँ, एक बार इस तरह एक बार फ्रेंड्स आप ज़रूर बना कर देखें, सच मानिए आपको ये बहुत ही पसंद आने वाली है। और अगर आप ये घर पर ट्राई करें तो इसकी पिक ज़रूर शेयर करें मेरे फेसबुक अकाउंट पे। मेरा फेसबुक अकाउंट भी rina rasoi के नाम से ही है। तो बस इसे हम मीडियम फ्लेम पर इसी तरह अलट पलट कर सेक लेंगे, सॉरी फ्राई कर लेंगे। तो अब हमारी ये फ्राई हो चुकी है, तो इस तरह हम इसे प्लेट पे निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट कर कर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए, अब हमारी सारी जलेबियाँ बनकर रेडी हो गई है। तो इसे मैं एक प्लेट पर निकाल लूँगी। और निकालने के बाद फ्रेंड्स, जो बाकी बैटर हमारा बचा हुआ है उसको भी इसी तरह हम बना लेंगे सेम प्रोसेस से। फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हो कितनी फटाफट बन जाती है और ये सच मानिए बहुत ही क्रिस्पी और जूसी बनती है। तो बस इसी तरह मैं अपनी सारी जलेबियाँ बना लेती हूँ। अब हमारी सारी जलेबियाँ बनकर रेडी है, तो इसे हम चाशनी में डिप करेंगे। इसे हमें चाशनी के अंदर दो मिनट के लिए डिप कर कर रखना है। अगर हम दो मिनट के लिए डिप नहीं करेंगे तो जो चाशनी है जलेबी के अंदर तक नहीं जाएगी और हमारी जलेबी जूसी नहीं बनेगी। तो बस इसी तरह मैं दो मिनट के लिए जलेबी को चाशनी के अंदर डालकर छोड़ दूंगी। अब ये देखिए, अब हमारा ये दो मिनट हो चुका है। तो दो मिनट होने के बाद फ्रेंड्स, इसे हम एक झरिया ले लेंगे और झरिया लेने के बाद उसके ऊपर हम जलेबियाँ निकालेंगे। मैं इसलिए ऐसा कर रही हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो हमारी निकल जाए। तो बस इसी तरह आपको भी करना है। आप झरिया ले ले या कोई आपके पास चलनी है तो वो ले ले और लेने के बाद इस तरह एक के ऊपर एक ये सारी जलेबियाँ रखें ताकि एक्स्ट्रा जो चाशनी है वो निकल जाए। और इसी तरह सेम प्रोसेस से हम सारी जलेबियों को चाशनी में डिप करेंगे। ध्यान रहे हमें दो मिनट के लिए डिप कर कर रखना है। तो फ्रेंड्स, एक बार ये रेसिपी आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट कर कर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सच मानिए, अगर आप एक बार ये जलेबी घर पर बना लिए तो आप मार्केट खुलने के बाद ही घर पर बनाओगे, कभी भी बाहर से नहीं लाओगे। तो ये रेसिपी, सॉरी, ये जलेबी बनकर रेडी है। तो आप भी घर पर ट्राई करें और कमेंट कर कर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। रेसिपी देखने के लिए thank you, thanks for watching.